जय हिंद दोस्तों, आपने पांच सवाल बहुत बार मुझे पूछे हैं। ये पांच सवालों के जवाब मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ और इसकी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी जानकारी मिलेगी आपको, ठीक है ना। और इन सवालों के जवाब आप बहुत सारे कैंडिडेट्स को नहीं पता है, बहुत सारे कैंडिडेट्स को पता है, लेकिन सब इस वीडियो को देख लो, चाहे आपके उस क्वेश्चन का जो भी कोई जवाब होगा वो आपको पता चल जाएगा। तो ये पांच सवाल के मुझे बहुत ज़्यादा बार रिक्वेस्ट आई थी Instagram पर भी और यूट्यूब वीडियोस के नीचे भी ये पांच सवाल बहुत बार पूछे गए। तो इन सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मैं कंप्लीट देने वाला हूँ। तो ज़्यादा टाइम बर्बाद ना करते हुए हम अपने वो पांच क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और उनके एकदम सटीक जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दे देता हूँ। पहला क्वेश्चन यह था कि एडिशनल कैंडिडेट जो है फिजिकल रिटर्न में पास हो गए थे उन्नीस हज़ार, राइट। तो उन्नीस हज़ार कैंडिडेट्स को जो है फिजिकल के लिए बुलाया गया था, राइट। तो बच्चों का क्वेश्चन ये है, जो फिजिकल क्वालिफाई करते हुए भी उनको मेडिकल के लिए नहीं बुलाया गया, तो उनका क्वेश्चन ये है कि एडिशनल कैंडिडेट उन्नीस हज़ार पास किए लेकिन मेडिकल के लिए सिर्फ सत्रह सौ को ही बुला रहे, तो हमारा क्या होगा। ऐसे क्वेश्चन आ रहे थे, वो कमेंट्स में आपको दिखाता हूँ। तो ये क्वेश्चन आया था मेरा वैकेंसी इंक्रीज़ होगी या नहीं उस वीडियो के नीचे, जिनको मेडिकल के लिए नहीं बुलाया उनका क्या होगा, तो ये क्वेश्चन आया था। और नेक्स्ट क्वेश्चन यह था कि जो लोगों को मेडिकल नहीं बुलाया गया था उनका देख सकते हैं। तो इस टाइप के क्वेश्चन आ रहे थे कि मतलब उनको ऐसा लग रहा है कि उन्नीस हज़ार कैंडिडेट का फिजिकल लिया लेकिन सत्रह सौ का ही मेडिकल क्यों ले रहे। तो इस सवाल इस क्वेश्चन का जवाब मैं आपको दे देता हूँ एकदम फटाक से, एकदम टाइम ज़्यादा नहीं लगाऊंगा, ठीक है। देखिए, आप जब फिजिकल आपने जब रिटर्न दिया था और एक कट ऑफ लगी थी, उस कट ऑफ के अकॉर्डिंग हम हमको और मेरे जैसे बहुत सारे भाइयों को फिजिकल के लिए क्वालिफाई किया गया था, लेकिन उस टाइम आप फेल हो गए थे, ठीक है ना। तो फेल हो गए थे, उसके बाद हम मेडिकल के लिए चले गए, लेकिन जब हमारा मेडिकल वगैरह चल रहा था तब दो हज़ार वैकेंसी इंक्रीज़ हो गई थी। पहले अट्ठावन हज़ार थी, फिर बाद में साठ हज़ार दो सौ दस हो गई। तब जाके एसएससी और एस और सीआरपीएफ के रूल के अकॉर्डिंग दो हज़ार के दो हज़ार वैकेंसी बढ़ी, उसी के अकॉर्डिंग दो हज़ार बच्चों को पास करना था, ठीक है ना। दो हज़ार बच्चे एक्स्ट्रा पास करने थे। तो एसएससी ने और सीआरपीएफ ने क्या किया कि जो कैंडिडेट ऑलरेडी फेल थे रिटर्न में, उन्हीं में से उन्नीस हज़ार बच्चों को पास किया कट ऑफ कम करके। जब कट ऑफ कम हो गई तब जाके उन्नीस हज़ार बच्चे पास हुए, ठीक है ना। ये पास हो गए और फिर इनका फिजिकल लिया गया उन्नीस हज़ार पूरे कैंडिडेट्स का। लेकिन क्या हुआ कि आपका जो कट ऑफ था वो कम हुई थी रिटर्न में, ठीक है ना। रिटर्न में कम हुआ तब जाके आप पास हुए, लेकिन जब आपका फिजिकल कंप्लीट हो गया उन्नीस हज़ार कैंडिडेट का, तब कट ऑफ बढ़ गई और कट ऑफ इतनी बढ़ी कि उन्नीस हज़ार में से सिर्फ सत्रह सौ ही बचे, सत्रह सौ भी नहीं बचे, ठीक है ना, सत्रह सौ भी नहीं बचे, तेरह सौ पचपन ही बचे थे, ठीक है, तेरह सौ पचपन ही बचे थे और उनका मेडिकल होना था, ठीक है। आप फेल हो गए हो, क्यों? क्योंकि आपकी कट ऑफ बढ़ गई। वैसे ही सेम हमारे साथ भी हुआ था, हमारे बहुत सारे भाई हमारे साथ जो फिजिकल क्वालिफाई कर चुके थे, लेकिन उनका कट ऑफ बढ़ने के कारण उनको मेडिकल के लिए बुलाया ही नहीं। वैसे ही सेम आपके साथ भी हुआ है।
ठीक है, तो ये सबके साथ हुआ है, जो एडिशनल कैंडिडेट उनके साथ भी हुआ था और जो हम जो ऑलरेडी मेडिकल फिट हो चुके हैं हमारे साथ भी सेम वैसे ही हुआ था। हमारे बहुत सारे भाई फिजिकल पास हो गए थे, लेकिन उनकी कट ऑफ बढ़ने के कारण उनको फिजिकल पास होते हुए भी उनको मेडिकल के लिए नहीं बुलाया हमारे साथ। ठीक, तो आप लोगों का जवाब आपको मिल गया होगा कि आपको मेडिकल के लिए क्यों नहीं बुलाया, क्योंकि आपकी कट ऑफ इंक्रीज़ हो गई थी, आपके नंबर कम थे, इसलिए आप फेल हो गए और आप भर्ती से बाहर हो गए। इसलिए अभी आपका लिस्ट आ सकता है, नहीं भी आ सकता है, उसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। और अभी तो नहीं लगता कि आपके आपको फिर से मेडिकल के लिए बुलाएंगे या नहीं, ऐसे कोई चांस नहीं है। ठीक है, तो आपका पहले क्वेश्चन का जवाब मैंने दे दिया, I hope आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछ रहे थे बहुत, बहुत हमारे कैंडिडेट्स कि एडिशनल कैंडिडेट फिजिकल तो सिर्फ तेरह सौ तिरपन कैंडिडेट ने ही पास किया था, तो ये जो नई लिस्ट आई है, तो जो अभी ये अगस्त में जो नोटिफिकेशन आई है जिसको हमने दिखाया, उसमें तो सत्रह सौ चौबीस कैंडिडेट कैसे हो गए, मतलब कैंडिडेट बढ़ कैसे गए, तेरह सौ तिरपन से सीधा सत्रह सौ चौबीस कैसे हो गए। तो वो कुछ मुझे प्रूफ दिखा रहे थे, तो मैंने भी आपको दिखाता हूँ। तो ये है वो पीडीएफ। यहाँ पे जब मेडिकल फिजिकल पास किए गए थे कैंडिडेट, तब वो थे पहले मार्च महीने में तेरह सौ तिरपन। ठीक है, तेरह सौ तिरपन एडिशनल कैंडिडेट है जिनका मेडिकल होना है, लेकिन ये कट ऑफ कट ऑफ बढ़ी और सिर्फ तेरह सौ तिरपन ही कैंडिडेट्स थे। लेकिन जब ये अगस्त महीने में ये नोटिफिकेशन आई तब ये पूरे मिला के सत्रह सौ चौबीस कैंडिडेट हो गए। तो ये कैसे हुआ, तो ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। ठीक है, ये क्वेश्चन आपका बहुत अच्छा लगा मुझे, इसलिए मैं आपको इस वीडियो में इस क्वेश्चन का जवाब देता हूँ। देखिए, एडिशनल कैंडिडेट जो है वो तेरह सौ तिरपन ही कैंडिडेट पास हुए थे, लेकिन जब ये अगस्त में नई नोटिफिकेशन आई तो इसमें कुल सत्रह सौ चौबीस कैंडिडेट थे। तो ये ये कैंडिडेट्स एक्स्ट्रा बढ़ कैसे गए, मतलब तेरह सौ सीधा सत्रह सौ कैसे हो गए, तो ये बीच वाले कैंडिडेट कैसे आए, तो इसका आंसर है मेरे पास। देखिए, बहुत सारे कैंडिडेट्स को क्या हुआ था कि हमारा जब मेडिकल हमारा जब फिजिकल चल रहा था, हम मेडिकल फिट है ऑलरेडी, तो हम हमारे वक्त जब वो कैंडिडेट जो थे उनका फिजिकल में कुछ प्रॉब्लम हो गया था, मतलब जैसे उनका कुछ डॉक्यूमेंट्स में प्रॉब्लम हो गया था उनको फेल कर दिया था, हाइट चेस्ट में कुछ प्रॉब्लम हो गया था उनको फेल कर दिया था। तो उन कैंडिडेट्स ने क्या किया, कोर्ट केस कर दिया। ठीक है, तो कोर्ट में जाके उन बच्चों ने जब याचिका डाली कि हमें हमारे साथ गलत हुआ है, एसएससी ने, सीआरपीएफ ने हमारे साथ गलत किया है, बीएसएफ वालों ने, आईटीबीपी वालों ने हमारे साथ गलत किया है, तो एक कोर्ट ने जो है डिपार्टमेंट को, सीआरपीएफ, बीएसएफ, एसएसबी वगैरह इन सबको क्या है नोटिस दिया कि ये नाम का बंदा है, इसने कोर्ट में याचिका दी है, इसको एक चांस दो, इसका एक बार फिर से हाइट चेस्ट लो। तो उन कैंडिडेट को फिर से जो मेडिकल सेंटर पे बुलाया गया और उनका एक बार फिर से हाइट चेस्ट क्वालिफाई किया गया। ठीक है, तो वो जब दूसरी बार हाइट चेस्ट देने गए, फिजिकल देने गए, तो उनको वहाँ पे क्वालिफाई कर लिया गया, ठीक है। तो क्वालिफाई ऐसे पूरे ऑल ओवर इंडिया में बहुत सारे कैंडिडेट ने केट को कोर्ट केस किया था, ठीक है ना, इसलिए वो पास हो गए। और उनको उनका जो मेडिकल होना तो बाकी है, क्योंकि उन्होंने सिर्फ फिजिकल ही दिया था, हाइट चेस्ट में उनको फेल कर दिया था, तो वो अभी कोर्ट के तरफ से पास होकर अभी एडिशनल कैंडिडेट के साथ ही उनका मेडिकल होना है, ठीक है। तो ये ऑल ओवर इंडिया में जो कैंडिडेट्स है वो यही है, और ये तेरह सौ तिरपन से बढ़कर सत्रह सौ चौबीस हो गए। ये पूरे ऑल ओवर इंडिया में जिनका मेडिकल कुछ ना कुछ मतलब फिजिकल में कुछ ना कुछ कारण की वजह से फेल हुए थे, उनको अभी क्वालिफाई करके इनके साथ उनका मेडिकल होना है। तो आपका इस क्वेश्चन का भी आंसर मैंने आपको दे दिया है, आप समझ गए होंगे, ठीक है ना। उन्होंने कोर्ट केस कर दिया था, इसलिए उनको एक बार फिर से मौका मिला। जब वो क्वालिफाई हो गए तो उनका मेडिकल तो होना ही है, अगर वो फिजिकल क्वालिफाई हो गए तो। तो वैसे ही ये बहुत सारे कैंडिडेट हो गए पूरे ऑल ओवर इंडिया में, और इन इनको ही एडिशनल कैंडिडेट्स के साथ जोड़ के अब इनका फिजिकल हो रहा है, सॉरी मेडिकल हो रहा है, ठीक है, चौबीस तारीख से। तो ये वही कैंडिडेट है। और बहुत सारे भाई कमेंट्स कर रहे थे कि भर्ती में गफला हो रहा है, मतलब कैंडिडेट्स एक्स्ट्रा कैसे हो रहे हैं, कुछ ना कुछ लोचा है, ऐसे क्वेश्चन कर रहे थे। लेकिन ये ऐसा नहीं है, ये वो कैंडिडेट है जो कोर्ट के केस करके जो फिजिकल पास हो गए, फिर इनको अभी मेडिकल का मौका मिल रहा है, ये वही कैंडिडेट से। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन ये था कि नोटिफिकेशन ऑफिशियल ऑफिशियल वेबसाइट पर क्यों नहीं आया अभी तक, एंड एडमिट कार्ड भी लिंक ऑफिशियल वेबसाइट पर क्यों नहीं है। तो अभी जो जो अगस्त महीने में जो नोटिफिकेशन आया है, उस नोटिफिकेशन को लेकर बहुत सारे भाइयों को कन्फ्यूजन था कि ये नोटिफिकेशन फेक है वगैरह, लेकिन वो नोटिफिकेशन फेक नहीं है। ठीक है, हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो एक भाई ने बोला था कि आपने जो कट ऑफ बनाई है वो बहुत ज़्यादा है और कट ऑफ इतनी नहीं जाएगी। तो देखिए, मैंने अपनी जो कट ऑफ की वीडियोस बनाई थी उनमें ऑलरेडी पहले ही बोल दिया थी कि ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ ही, कोई ओरिजिनल कट ऑफ नहीं है। मेरी कट ऑफ में माइनस प्लस हंड्रेड परसेंट होगा, तो उसमें ज़्यादा टेंशन लेने की बात नहीं है। कट ऑफ जिसका फर्स्ट प्रेफरेंस दिया होता है ऑल ओवर इंडिया का सबसे ज़्यादा, जो दो हज़ार बीस में सबसे ज़्यादा प्रेफरेंस दिया गया है वो है C I S F. C I S F का मेरिट अगर पाँच नंबर सात नंबर बढ़ जाता है तो वो कम होते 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 बी एस एस बी या I T B P तक एक नंबर दो नंबर हो जाता है। मतलब फर्स्ट प्रेफरेंस का अगर सात नंबर है तो उसका दो नंबर वाला का छः नंबर रहेगा, ठीक है, तीन नंबर वाले का पाँच ही रहेगा, चार नंबर वाले का दो ही रहेगा, तीन ही रहेगा, ऐसा चलता है, ठीक है। तो आप ज़्यादा टेंशन मत लो, अगर आपका कट ऑफ एक दो नंबर भी ज़्यादा है आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा, आप ज़्यादा टेंशन मत लो, ठीक है। मेरी कट ऑफ कोई ओरिजिनल कट ऑफ नहीं है, वो सिर्फ मेरे मेरा एनालाइज किया हुआ डाटा है, उसमें चेंजेस हंड्रेड परसेंट है, ठीक। I hope मैंने दी हुई जो क्वेश्चन का जवाब है आप समझ गए होंगे।
और हमारे भर हमारे इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, भर्ती प्रक्रिया इस साल पूरी हो जाएगी क्या? तो देखिए अभी कोविड नाइन्टीन का मामला है, फिर भी डिपार्टमेंट ने, सीआरपीएफ ने एडिशनल कैंडिडेट का मेडिकल शुरू कर दिया है। वो 10 सितंबर तक चलने वाला है। उसके बाद एक नोटिफिकेशन आने वाला है जो कि रीमेडिकल के रिगार्डिंग होगा कि रीमेडिकल कब से शुरू हो रहा है। लेकिन इतना जानकारी मिल गया है कि आपका जो रीमेडिकल है वो सितंबर महीने में शुरू होने वाला है, ठीक है। सितंबर महीने के पंद्रह तारीख के बीच बाद कुछ निर्णय ले लिया जाएगा, नोटिस वगैरह में सब कुछ बता दिया जाएगा और एडमिट कार्ड वगैरह भी आ जाएंगे। लेकिन रीमेडिकल जैसे ही ख़त्म होता है उसके तुरंत बाद ही आपका जो है फाइनल मेरिट लिस्ट आ जाएगा। ज़्यादा देर नहीं लगाएंगे क्योंकि ऑलरेडी पाँच महीना डिले हो चुका है भर्ती, कुछ ना करते हुए सिर्फ पाँच महीने ऐसे गुजर गए कोविड नाइन्टीन की वजह से, ठीक है। तो फाइनल मेरिट लिस्ट है जो रीमेडिकल के बाद ही आएगा और joining letter final merit list आने के बाद आएगा और ज्वाइनिंग ऐसे ही नहीं हो जाएगा, ठीक है। ऑलरेडी बीएसएफ ट्रेडमैन के कैंडिडेट जो है उनका सब कुछ हो चुका है, सिर्फ और सिर्फ ज्वाइनिंग लेटर आना है, लेकिन कोविड नाइन्टीन की वजह से नहीं आ रहा है। आर्मी जीडी का भी एक भर्ती हुआ है महाराष्ट्र में, लातूर ला, नहीं परभनी वाला, उसमें भी बहुत सारे कैंडिडेट का हो चुका है, लेकिन उनका भी ज्वाइनिंग लेटर अभी तक नहीं आया है। और ऐसी बहुत सारी भर्तियाँ हैं जिनका ज्वाइनिंग अभी तक नहीं किया गया है, लेकिन उनका फाइनल मेरिट लिस्ट तक जारी हो चुका है, ठीक है। तो हमारा एडिशनल कैंडिडेट का मेडिकल भी हो जाएगा, री मेडिकल भी हो जाएगा, आर्मी वालों का ये सारा प्रोसेस भी हो जाएगा, फाइनल मेरिट लिस्ट भी आ जाएगा, लेकिन ज्वाइनिंग का कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। जब तक कोविड नाइन्टीन का प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता तब तक ज्वाइनिंग नहीं होगी। और आप इतना भगवान से दुआ करो कि फाइनल मेरिट लिस्ट आ जाए 2020 में ही, अगर हो सके तो। अगर सब अक्टूबर महीने तक रीमेडिकल वगैरह सब कुछ ख़त्म हो जाएगा अगर शुरू हो जाता है तो, ठीक है। और ख़त्म हो जाए तो, तो नवंबर दिसंबर में आपको फाइनल मेरिट लिस्ट देखने के लिए मिल जाएगी, ठीक है। लेकिन ज्वाइनिंग का कुछ नहीं बोल सकता, ठीक है ना, वो हर, हर डिपार्टमेंट का अलग होता है। 2015 की भर्ती में जो है फरवरी में फाइनल मेरिट लिस्ट आया था और उसके दो महीने बाद ज्वाइनिंग लेटर आ गए थे। लेकिन इस साल क्या होता है किसी को नहीं पता, क्योंकि कोविड नाइन्टीन की वजह से ज्वाइनिंग होना थोड़ा कठिन है। फाइनल मेरिट लिस्ट क्या है, दो दिन, चार दिन, पाँच दिन बाद बना के वो ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड कर देंगे, हर किसी को पता चल जाएगा कि उनका सिलेक्शन हो चुका है। लेकिन ज्वाइनिंग लेटर जो है बाय पोस्ट भेजेंगे, वो भी आ सकता है, लेकिन आप ट्रेनिंग सेंटर पे आपको नहीं बुलाया जाएगा क्योंकि कोविड नाइन्टीन की वजह से बहुत ज़्यादा माहौल ख़राब है। अगर कोई वैक्सीन वगैरह आ जाती है उस वक्त तो ज्वाइनिंग भी फटाफट से हो जाएगी, ठीक है। तो मैंने आपके सारे पाँचों पाँचों सवालों के जवाब एकदम एक्यूरेट दे दिए। I hope मैंने दी हुई जानकारी आप पूरा समझ गए होंगे। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना और अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर ज़रूर करना। और बहुत सारे भाइयों को लगता है कि मैं बहुत ज़्यादा बड़ी वीडियो बनाता हूँ, अगर आप बोलोगे तो मैं एकदम दो मिनट में ही वीडियो ख़त्म कर दूँगा, लेकिन वो कंप्लीट जानकारी नहीं होगी, ठीक है ना। एकदम मतलब आधी अधूरी जानकारी अच्छी नहीं होती है, आप इस बात को समझो। अगर मैं कुछ भी बोल दूंगा तो मतलब उसमें उसमें महत्व नहीं रहेगा, राइट। तो मतलब ऐसे कुछ भी बकने से कुछ फ़ायदा नहीं है, ठीक है। कम से कम पाँच छः मिनट सात मिनट की वीडियो रहती है तो उसमें हम अच्छी तरह से आपको समझा सकते हैं। अगर मैं बोल दूँ कि भर्ती प्रक्रिया इस साल नहीं होगी तो फिर से आप मुझे कमेंट्स करोगे फिर ऐसा क्यों बोला, क्योंकि अगर थोड़ी सी वीडियो बड़ी बनती है तभी जाके आप पूरी बातें समझ पाते हो, ठीक है। तो वीडियो ज़्यादा बड़ी बनने बनाने में हमारे हमको भी कुछ फ़ायदा नहीं मिलता है, ठीक है। आप तक जानकारी पहुंचानी है जितनी हमारे पास है।